नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Adda247 आपके यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। आज हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट एक सेशन डिस्कस करने जा रहे हैं जिसमें कि हम लोग chandrayaan 1, 2 एंड 3 ये जो मिशन रहे हैं इनके बारे में चर्चा करेंगे। बट उससे पहले आप लोग अक्सर जानते हैं कि हमें लोगों को देखने का या हमारे देश को जो दो लोग दूसरे देशों के हैं वो किस तरीके से देखते थे। कभी कहा जाता कि भारत सपेरों का देश है और आज इसी देश के माध्यम से लोग अपने काम निकलवा रहे हैं। बहुत सारे देश दोस्त, बड़े-बड़े देश जब उनको स्पेस में जाने की ज़रूरत होती है तो वो भारत का दरवाज़ा खटखटाते हैं। भारत से कहते हैं कि आपसे बेहतरीन तरीके से कोई भी सैटेलाइट नहीं भेज पा रहा, स्पेस का रास्ता आपने बहुत आसान कर दिया है, स्पेस का रास्ता आपने बहुत सस्ता कर दिया है। स्वदेशी तौर पर भारत जो मेरे दोस्त तकनीक विकसित कर रहा है और सस्ती तकनीक विकसित कर रहा है और बेहतरीन तकनीक विकसित कर रहा है, उससे दूसरे देशों की जो नज़र है हमारी तरफ बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। और इसी दिशा में मेरे भाई ये जो मिशन है, chandrayaan मिशन है, इसने भी कहीं ना कहीं, चाहे नासा की बात करें, चाहे यूरोपियन स्पेस एजेंसी की बात करें, चाहे चाइना की बात करें, कहीं ना कहीं हमारी तरफ मेरे दोस्त एक जो उनका देखने का नजरिया है वो अब बदल रहा है और अभी बदलेगा और बेहतरीन तरीके से बदलेगा जब ये मिशन हमारा शत प्रतिशत सक्सेसफुल होगा। क्या है ये chandrayaan मिशन, क्या है chandrayaan मिशन 1, क्या है chandrayaan मिशन 2, फिर chandrayaan मिशन 3 समझेंगे, chandrayaan 3 मिशन में कहां से लॉन्च किया गया, क्या प्रोजेक्ट कॉस्ट है, ओके, क्या इस्तेमाल किया गया है, क्या क्या पेलोड है, एक एक करके सारी चीज़ों पे चर्चा हम लोग डिटेल में करेंगे। ओके, वैसे मेरे दोस्त जब ये, अ, हम लोग अक्सर दिवाली पे पटाखे चलाते हैं, है ना, लेकिन कभी-कभी आप लोग अपनी शादी पे भी पटाखे चलवाते होंगे मेरे भाई। ओके, लेकिन मेरे दोस्त आपको इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है कि एक दिन और कल था जब हम लोगों ने मेरे दोस्त कहीं ना कहीं देश में नहीं विदेशों में भी पटाखे चलाए थे और उसका कारण रहा था मेरे दोस्त ये chandrayaan मिशन। chandrayaan मिशन को समझने से पहले chandrayaan मिशन 1 एंड 2 को भी हम लोग समझेंगे। तकनीक जो टेक्निकल टीम उनसे गुजारिश है कि जो नीचे टिकट चल रहा है प्लीज वो बंद कर दीजिए। ओके, धन्यवाद मेरे दोस्त, पानी वानी मंगा दीजिए, धन्यवाद। चलिए chandrayaan 1 मिशन की बात करेंगे। ये इससे पहले यार जितेंद्र सिंह मिनिस्टर साहब है और ये हमारे इसरो के चेयरमैन साहब, उनके हाथ में ये chandrayaan मिशन कंप्लीट मेरे दोस्त। ये chandrayaan जब लॉन्च किया गया था, ओके, उस टाइम का ये, उस वक्त का ये क्षण है मेरे भाई। chandrayaan 1 को समझते हैं, फिर 2 को समझते हैं, फिर 3 को समझते हैं, एक एक चीज, एक एक कड़ियों को यहां पर जोड़ते हैं।
chandrayaan जो 1 मिशन है इसको लॉन्च किया गया था इसरो के द्वारा, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा 2008 में, और 2009 तक इसकी लाइफ रही थी। 2 साल का ये मिशन रहा था मेरे दोस्त। लॉन्च व्हीकल PSLV C double one रहा था, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। अलग अलग व्हीकल होते हैं, जैसे मुझे अगर मेरे दोस्त ऑफिस से अगर यहाँ पर आना है, मतलब घर से ऑफिस आना है या ऑफिस से घर जाना है, तो मुझे डेफिनेटली किसी न किसी व्हीकल की जरूरत पड़ेगी। ओके, इसी तरीके से मेरे दोस्त अगर सैटेलाइट लॉन्च करनी है या हमें स्पेस में जाना है तो किसी न किसी व्हीकल की जरूरत पड़ती है। अलग अलग तरीके के होते हैं, जीएसएलवी होता है जियो सिंक्रोनस लॉन्च व्हीकल, पीएसएलवी होता है पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, अभी आप लोग सुनने में आ रहा होगा SSLV small satellite launch vehicle. अलग अलग तरीके के व्हीकल होते हैं। ऐसे ही यहां पर था PSLV C double one, जिसके माध्यम से chandrayaan 1 जो मिशन था हमारा वो लॉन्च किया गया था। इस मिशन के साथ फिफ्थ देश, मतलब पांचवा देश बन गया था, या पांच इसरो जो था वो फिफ्थ नेशनल स्पेस एजेंसी था जो कि लूनार सरफेस पे पहुंचा था। लूनर मतलब बात हो रही है यहाँ पर मून सरफेस पे, ओके, मून सरफेस पे पहुंचा था। मिशन की लाइफ 2 साल रही थी और ये वही मिशन था मेरे दोस्त जिसने कि पानी की खोज की थी। और कहीं ना कहीं मेरे दोस्त वक्त 2008 का था जब इसरो ने अपना झंडा गाड़ दिया था, कह दिया था कि अब हम औरों से पीछे नहीं हैं, हमें सपेरों का देश मत कहिए, तकनीक के मामले में अब हम आपसे कंधा, कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हुए हैं। और भी बहुत सारे देश हैं जो हमसे तकनीक में आगे हैं, लेकिन अब धीरे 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 हम लोग तकनीक में मेरे दोस्त स्पेस के क्षेत्र में बहुत आगे निकल रहे हैं। फिर उसके बाद बात आती है chandrayaan 2 की। chandrayaan 2 ये हमारा कंप्लीट मिशन नहीं रहा था। कंप्लीट मिशन इसलिए नहीं रहा था क्योंकि बहुत नजदीक आके, बहुत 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 करीब आकर ये मिशन मेरे दोस्त हमारा जब, अ, लैंडर को लैंड कराना था उस दौरान क्रैश लैंडिंग हुई थी, तो इस मिशन को कहा जाता है कि एक अधूरा मिशन रहा था। कंप्लीट अधूरा तो नहीं कहते क्योंकि ऑर्बिटर तो अपना काम करता रहा था, बट लैंडर मेरे दोस्त काम नहीं कर पाया था। ओके, तो क्रैश लैंडिंग हो गई थी जिस वजह से ये मिशन मेरे दोस्त खत्म हो गया था। तो chandrayaan 2 second lunar exploration mission रहा था इसरो का। इसमें एक ऑर्बिटर भेजा गया था, ओके, एक लैंडर भेजा गया था, एक रोवर भेजा गया था। ये आप देख सकते हैं, ये आपका लैंडर, देखिए इसमें पैर लगे हुए हैं मेरे भाई, ये लैंड करता सरफेस पे, ये लैंडर है, इसके अंदर एक रोवर बैठा हुआ है, ओके, और मेरे दोस्त ये ऑर्बिटर रहा था जो कि इसको यहां से लेकर भी जाएगा। ओके, ये जो स्पेशली भेजा गया था chandrayaan 2 मिशन, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड मिशन था। इसमें मतलब दूसरी स्पेस एजेंसी तो ये कह रही थी कि ये पॉसिबल ही नहीं है, बट बहुत नजदीक आकर हम लोग यहां पर कहीं ना कहीं एक तरीके से कह सकते हैं कि मेरे दोस्त मिस कर गए थे, बट कोई दिक्कत नहीं, अब हम लोग chandrayaan 3 मिशन के माध्यम से इसको निश्चित तौर पर पूरा करेंगे। पर्पस यही था कि मून का जो साउथ पोल है उसको एक्सप्लोर किया जाए, जो मोस्ट अनएक्सप्लोर्ड पोल है मेरे भाई, साउथ पोल की बात कर रहे हैं, मून का जो साउथ पोल है, ओके, उसी को यहां पर एक्सप्लोर करने के लिए ये ऑर्बिटर, लैंडर और रोवर इसको उतारा जाना था chandrayaan 2 mission के तहत। ऑर्बिटर क्या होता है? ऑर्बिटर एक स्पेसक्राफ्ट होता है जो कि डिजाइन किया जाता है ऑर्बिट में जाने के लिए, specially one that does not subsequently land. ये लैंड नहीं करता बट मेरे दोस्त ये ऑर्बिट में भेजा जाता है। ओके, इसी से ये सेपरेट होता है लैंडर और फिर ये सरफेस पे लैंड करता है। भाई आज यहां से रॉकेट भेज रहे हैं, भाई व्हीकल के थ्रू जा रहा है, व्हीकल के थ्रू जाएगा, अलग अलग स्टेजेस में सेपरेट होगा, फिर सेपरेट होने के बाद ऑर्बिट में एंटर करेगा। ऑर्बिट में जाने के बाद मेरे दोस्त जब ये लैंडर से सेपरेट होगा, ऑर्बिट लैंडर सेपरेट होंगे, फिर ये लैंडर सरफेस करेगा। ओके, ये हमारा रहा chandrayaan 2 mission. Chandrayaan 1 क्लियर है, chandrayaan 2 क्लियर है, कब लॉन्च किया गया था, ये 2019 में रहा था और इससे पहले हम लोगों ने देख लिया मेरे भाई chandrayaan 1 रहा था, जिससे कहीं ना कहीं बहुत सारी खोजें की गई थी। उसमें एक ये भी रहा था पानी की खोज, जिसको लेकर दूसरे देश कह रहे थे वाह भाई भारत ने कर दिखाया। ओके, मतलब सोचा भी नहीं था वो भारत ने कर दिखाया। इसी प्रकार आगे बढ़े मेरे दोस्त, तो इसको जरा इस, इस वीडियो को जरा थोड़ी देर के लिए देखने से आपको ये chandrayaan 1 और 2 थोड़ा क्लियर हो जाएगा बेहतरीन तरीके से। एक बार मैं फिर से शुरू करता हूं इसको, जरा देखिएगा। देश ने 2 रोबोटिक स्पेसक्राफ्ट ऑर्बिट में भेजे हैं। ओके, chandrayaan 1 मून के देखिए सरफेस पे लैंडिंग हुई थी, ये आप देख सकते हैं लैंडिंग हो रही है। इंडिया चौथा देश बन गया था मून के सरफेस पे पहुंचने वाला, नवंबर 2008 में, इन नवंबर 2008। यहां पर वाटर की मेरे दोस्त डिस्कवरी की गई थी। आप देख सकते हैं यहां पर chandrayaan 1 ने यहां पर डिस्कवरी करी थी वाटर की, जिसको लेकर सभी ने मेरे दोस्त भारत के लिए तालियां बजाई थी। इसके बाद आता है chandrayaan 2 mission. Chandrayaan 1 को फॉलो करते हुए chandrayaan 2 आता है, जिसमें एक ऑर्बिटर रहा था, एक लैंडर विक्रम रहा था और एक रोवर रहा था जिसका नाम है प्रज्ञान। लेकिन मेरे दोस्त हुआ क्या था भाई, आज से 4 साल पहले की बात हो रही 2019 की, जब ये लैंडर को लैंड कराना था उस टाइम पर मेरे दोस्त ये क्रैश कर गया था। तो क्रैश लैंडिंग हुई थी, अगर प्रॉपर लैंडिंग होती तो हमारा mission chandrayaan 2 ही बेहतरीन तरीके से हमारा काम कर रहा होता। लेकिन यहां पर अगर हम लोग देखें तो ये क्रैश लैंडिंग होने के चलते chandrayaan 3 mission यहां पर हमारे लिए बनता है। अब आते हैं हम लोग मुद्दे की बात chandrayaan 3 के ऊपर। इसरो ने chandrayaan 3 जो ये लूनर मिशन है इसको लॉन्च किया। एग्जैक्ट डेट याद रखिएगा 14 JULY 2023। ओके, सॉफ्ट लैंडिंग का मतलब क्या है? सॉफ्ट लैंडिंग का मतलब है बड़े आसान तरीके से आराम। मैं अभी आपको दिखाऊंगा सॉफ्ट लैंडिंग क्या होता है विजुअल फॉर्म में, वीडियो के फॉर्म में दिखाऊंगा आराम से मेरे दोस्त। एक तो होता है कि भाई एकदम आप जैसे ऊपर से अगर कोई चीज आती है तो नीचे मेरे दोस्त और फोर्स के साथ जा रही है ना, जा रही है ना मेरे दोस्त। फिर ऐसी सॉफ्ट लैंडिंग करना जिससे कि वो क्रैश ना हो। भाई ऊबड़ खाबड़ रास्ता भी हो सकता है, तो उसे सरफेस पे अगर प्रॉपर लैंडिंग कराए तो सॉफ्ट लैंडिंग कराने के लिए यहाँ पर इस मिशन को बनाया गया है। तो ISRO began launch of Chandrayaan 3 lunar mission to explore moon on 14 JULY 2023 by making soft landing on natural satellite of earth. तो जो भाई ये बात कर रहे हैं यहाँ पर नेचुरल सैटेलाइट ऑफ अर्थ यानी प्राकृतिक जो सैटेलाइट है, यानी कि चंद्रमा की यहाँ पर बात की जा रही है। भाई आर्टिफिशियल सैटेलाइट कैसी होती हैं, ओके, जैसे कि मेरे दोस्त अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जो कि इसरो के द्वारा तैयार की जा रही हैं। ये एक ऐसी सैटेलाइट है, एक नेचुरल सैटेलाइट है। मून की बात की जा रही है कि मून पर सॉफ्ट लैंडिंग कराने के लिए इसरो ने chandrayaan 3 mission को लॉन्च किया है। chandrayaan 3 जो मिशन लॉन्च किया गया है उसमें ये जो भेजा जा रहा है लैंडर, रोवर, ये जिस जीएसएलवी या जिस व्हीकल के माध्यम से भेजा जा रहा है उसका नाम है एलवीएम थ्री, ओके। या इसको जो हम लोग नाम देते थे पहले वो था geosynchronous satellite launch vehicle mark 3 या फिर एलवीएम थ्री। इसको बाहुबली कहा जा रहा है, इस रॉकेट को बाहुबली कहा जा रहा है। इसकी हाइट है 43.5 मीटर, व्हीकल का डायमीटर ये है मेरे दोस्त, नंबर ऑफ 3 स्टेजेस होंगी इसकी, लिफ्ट ऑफ मास यहां पर 640 टन है, इसीलिए इसको मेरे दोस्त यहां पर बाहुबली कहा जा रहा है। बाहुबली नाम इसको दिया गया एलवीएम मार्क 3 या यूं कहें जियोसिंक्रोनस जीएसएलवी मार्क 3। इस व्हीकल के माध्यम से, इस रॉकेट के माध्यम से आप देख सकते हैं कि इस सैटेलाइट को भेजा जा रहा है। ये जो मेरे दोस्त यहां पर रखा हुआ आपका ये लैंडर, रोवर और ये जो प्रोपल्जन है ये यहां पर रखा हुआ है, ठीक है। ये अलग-अलग स्टेजेस में सेपरेट होंगे, फिर उसके बाद आगे तक जो जाएगा वो ऊपर वाला पार्ट जाएगा। अभी समझते हैं एक एक करके डिटेल में। इसमें जो लैंडर है इसका नाम है बेटा विक्रम, ठीक है, ये जरूर याद रखना, अक्सर ये एग्जाम में पूछा जा सकता है इसका नाम क्या लैंडर का, तो ये विक्रम है। जिसमें यहां पर रोबोट भेजा गया इसका नाम है रोवर, यही सरफेस पे चलेगा, ठीक है। तो याद रख सकते हैं विक्रम लैंडर है और प्रज्ञान रोवर है, Pragyan rover, Vikram lander. Chandrayaan 3 consist या Chandrayaan 3 consist indigenous lander module, propulsion module and rover. इसमें एक तो मेरे दोस्त लैंडर है, एक प्रोपल्जन मॉड्यूल है और एक रोवर है, ठीक है। ये आप देखेंगे ये वाला सेक्शन, तो ये आपका लैंडर है, इसके अंदर मेरे दोस्त एक रोवर है, ओके, ये लैंड करेगा, ये लैंडर है, और ये जो है ये प्रोपल्जन मॉड्यूल है। इससे पहले जो chandrayaan 2 था ना उसमें ऑर्बिटर भेजा गया था जो अभी भी काम कर रहा है, ऑर्बिटर अभी भी काम कर रहा है मेरे भाई chandrayaan 2 का। लेकिन अब यहां पर chandrayaan 2 की ऑर्बिटर की जगह पे यहां पर प्रोपल्जन भेजा गया, प्रोपल्जन मॉड्यूल भेजा गया। तो लिखा हुआ है ना chandrayaan 3 में क्या क्या रहा, एक लैंडर मॉड्यूल रहा, एक प्रोपल्जन मॉड्यूल रहा और एक रोवर रहा। Lander and rover will have scientific payload, इसके बारे में एक्सप्लेन करूंगा। इसमें टोटल मिलाकर आई थिंक 7 पेलोड है, अलग-अलग पेलोड है, उसको भी समझेंगे हम लोग, जिसके माध्यम से एक्सपेरिमेंट किया जाएगा। पेलोड का मतलब होता है इंस्ट्रूमेंट, पेलोड का मतलब क्या होता है मेरे भाई, इंस्ट्रूमेंट। मतलब कि यहां पर ये रोवर भी भेजा जा रहा है, लैंडर भी भेजा जा रहा है, प्रोपल्जन मॉड्यूल भी भेजा जा रहा है, तो सभी के साथ कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ इंस्ट्रूमेंट भी भेजे गए हैं जो कहीं ना कहीं जांच करेंगे, साइंटिफिक स्टडी करेंगे, ओके, एक्सपेरिमेंट करेंगे। मिशन का उद्देश्य क्या है, सेफ एंड सॉफ्ट लैंडिंग करा, करा, कर, कराना लूनर सरफेस पर, ओके। और जो ये रोवर है इसको चलाकर दिखाना। अभी मैं इसके 3 ऑब्जेक्टिव है वो भी एक्सप्लेन करूंगा, बट मेजर की बात करें तो वो ये है कि लूनर सरफेस पे सॉफ्ट लैंडिंग कराना, ये एक मेजर, एक इंपॉर्टेंट यहां पर इसका ऑब्जेक्टिव रखा गया है।
इस वाले को अगर आपने तरीके से पढ़ लिया तो काफी चीजें हमारी क्लियर हो जाएंगी, फिर हमें ये जो साइंटिफिक टर्म है और ये सारी चीजें समझ में आने लगेंगी। तो मेरी गुजारिश रहेगी थोड़ा पेशेंस रखना, सब्र रखना, इस वाले जरा हम लोग पूरा इसको एक्सप्लेन करूंगा मैं, समझने की कोशिश करना। chandrayaan 3 में मैंने अभी आपको बताया एक स्वदेशी प्रोपल्सन मॉड्यूल है, एक लैंडर मॉड्यूल है और एक रोवर है। ओके क्लियर, तीन चीजें यहां पर। ये जो प्रोपल्सन मॉड्यूल होगा ये कैरी करेगा लैंडर को और रोवर को। ये जो यहां पर ना, ये देख रहे हो आपको, ये जो प्रोपल्सन मॉड्यूल है वो इस लैंडर को और इसके अंदर जो रोवर है उसको ले जाएगा, उसको कैरी करेगा फ्रॉम इंजेक्शन ऑर्बिट। जरा ध्यान से देखिएगा, फ्रॉम इंजेक्शन ऑर्बिट यहां से ले जाएगा मेरे भाई, ठीक है, यहां से ले जाएगा और ये कहां तक ले जाएगा, यहां तक ले जाएगा, फिर यहां से सेपरेट होगा। जरा समझना इसको। ये कह रहा है propulsion module will carry the lander and rover from injection orbit to till 100 kilometre lunar orbit, till 100 kilometre to lunar orbit. ये कह रहा है कि लूनर ऑर्बिट है, वहां से 100 किलोमीटर वहां तक मेरे दोस्त इसको ले जाएगा और फिर वहां से क्या होगा, इससे ये जो लैंडर है वो सेपरेट होगा और सेपरेट होने के बाद यहां लैंड करेगा, वहां से रोवर निकलेगा और रोवर चलना शुरू कर देगा। बात समझ में आ रही है, क्लियर हो रही है एक एक चीज मेरे दोस्त। इट ऑल्सो कैरी, इसमें एक पेलोड भी भेजा गया जिसका नाम शेप है, इसको अभी नहीं पढ़ रहे। Main function of propulsion module is to carry the lander module. इसका जो मेन पर्पज है ना, इसका जो ऑर्बिटर का काम था, अब ऑर्बिटर की जगह पे प्रोपल्सन मॉड्यूल काम कर रहा है यहां पर ले जाने का, और वो जो ये लैंडर मॉड्यूल होगा उसको ले जाएगा कहां से, इंजेक्शन जो ऑर्बिट है यहां से, from launch vehicle injection module, जहां से लॉन्च व्हीकल, जहां से लॉन्च किया गया वहां से मेरे भाई इंजेक्शन ऑर्बिट से लेकर ये टिल लैंडर सेपरेशन तक, जब तक लैंडर सेपरेट नहीं होगा। मतलब ये कहा जा रहा है कि ये जो मेरे दोस्त मेरे भाई ये जो भेजा गया है, ये पूरा जो सिस्टम, ये तीन चीजें जो लगी हुई हैं यहां पर इस जीएसएलवी के साथ, या यूं कहें कि इस chandrayaan 3 mission में क्या-क्या तीन चीजें थी जो मैंने बताई थी, एक प्रोपल्सन मॉड्यूल, एक लैंडर और एक रोवर है। तो ये जो प्रोपल्सन मॉड्यूल का काम है वो सिर्फ लैंडर को मेरे दोस्त वहां तक ले जाना जहां से वो सेपरेट होगा, वहां से सेपरेट हो जाएगा, सेपरेट होने के बाद मेरे दोस्त वो लैंड करेगा सरफेस पर, वहां से फिर रोवर निकलेगा और वो चलना शुरू कर देगा। ओके, ये आपका जीएसएलवी होता है, ये अलग-अलग स्टेजेस में सेपरेट होता है। पहले देखिएगा ये यहां से शुरू हुआ, इंजन शुरू हुआ मेरे दोस्त, शुरू होते ही यहां से आगे बढ़ेगा, फिर यहां से ये सेपरेट हो गए, ये दोनों अलग सेपरेट हो गए, फिर अकेले जा रहा है, फिर यहां से मेरे दोस्त ये वाला पार्ट सेपरेट हो गया, ये वाला पार्ट सेपरेट हो गया यहां से मेरे दोस्त, फिर उसके बाद ये वाला पार्ट सेपरेट हो गया, एल वन वन जीरो सेपरेशन हो गया, फिर आपका ये चल रहा है क्रायोजेनिक इंजन इग्निशन यहां से चल रहा है मेरे दोस्त, फिर ये भी सेपरेट हो गया, फिर आगे जो जा रहा है यहां से जहां पर तालियां बजना शुरू हो गई थी, जब ये सेपरेट हुआ ना, जब ये वाला सेक्शन सेपरेट हुआ तब तालियां बजना शुरू हो गई थी कि फाइनली हम सफल हो गए हैं, हम सक्सेसफुल हो गए हैं। अब बस बात बचती है तो इतनी बचती है इसकी प्रॉपर और सही तरीके से लूनर सरफेस पे लैंडिंग कराना। ओके, आगे बढ़ते हैं। इसका जो मिशन का उद्देश्य है वो क्या है, ये तीन बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सेफ एंड सॉफ्ट लैंडिंग कराना लूनर सरफेस पे, किसकी, लैंडर की। ओके, Rover roving on the moon, भाई रोवर को मून पर चलवाकर दिखाना और प्लस मेरे दोस्त साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट करना। अब इनके साथ कुछ पेलोड भी भेजे गए हैं, अब उन पेलोड के माध्यम से साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट भी किया जाएगा। ये एक इमेज है, ये बड़ी बेहतरीन मुझे लग रही थी, मैंने कहा यार चलो इसको दिखाते हैं। इसको देखते मेरे को ना बचपन के वो दिन याद आ गए थे कि हम लोग गांव में जाते थे तो टायर निकालते थे, टायर से मेरे भाई क्या करते थे, पहिए लेकर आते थे, लकड़ी लाते थे, फिर उसको तैयार करते थे, बड़ी बढ़िया सी गाड़ी हम लोग खुद बना लेते थे। मैंने कहा ये तो अपनी डिजाइन किसी ने चुरा ली। <laughs> मतलब बचपन में मेरे दोस्त तुम लोगों ने भी कहीं ना कहीं इस तरीके से कहीं ना कहीं, मतलब बचपन में यार हम लोग कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसा काम करते हैं जिससे घर वालों को लगने लगता है कि लौंडा तो अपना इंजीनियर बनेगा, <laughs> उन्हें क्या पता थी तो कॉमर्स लेगा मेरे भाई। ठीक है, तो कहने का मतलब क्या है, कहीं ना कहीं मेरे दोस्त इसको अगर समझे तो ये है क्या असल में, जैसे हमारा एक प्रज्ञान रोवर है ना, उसी तरीके से यहां पर ये यूएसए का रोवर था। लिखा हुआ है लूनर रोविंग व्हीकल, इसको मून बग्गी कहते थे। बग्गी में आप जाते हो ना, गाड़ी वाड़ी में बैठते हो मेरे भाई, छोटे छोटे व्हीकल होते हैं, तो इसको मून बग्गी भी कहते थे। और ये लूनर रोविंग व्हीकल था, ओके, और ये यूएस का था, जो अमेरिकन अपोलो प्रोग्राम रहा था उसके तहत ये भेजा गया था, ओके। अब जरा थोड़ा और समझते हैं chandrayaan 2 के बारे में, तो आप लोग बेहतरीन तरीके से जानते हैं, ये शायद क्षण कोई नहीं जानता होगा, कोई नहीं भूला होगा मेरे दोस्त, जब इसरो के पूर्व चेयरमैन के सिवन साहब रोए थे chandrayaan 2 mission जब कहीं ना कहीं आधा फेल हुआ था, पूरा तो नहीं कहेंगे क्योंकि ऑर्बिटर तो अपना काम करता रहा, कंप्लीट तरीके से सक्सेसफुल नहीं हो पाया था, तो उसके बाद जो इनके, इनके जो इमोशंस थे उसके बाद मोदी जी ने इनको गले लगा लिया था। और कहीं ना कहीं जब आप मेहनत करते हो और आपको अगर परिणाम बेहतर नहीं मिलता तो उसका रिजल्ट आप आंसुओं के ही माध्यम से मेरे दोस्त कहीं ना कहीं बयां कर पाते हैं। और कहीं ना कहीं कुछ लोग होते हैं जो मन में रख लेते हैं, बट ये मन में रख नहीं पाए और मतलब अगर कहें तो इमोशनल हो गए थे। और आज मेरे दोस्त इनको बड़ा खुशी महसूस हो रही होगी कि फाइनली हम chandrayaan 3 को लैंड कराने जा रहे हैं। और जिस दिन ये अगस्त में लैंड करेगा मेरे दोस्त सरफेस पे, वो दिन सच में ऐतिहासिक नहीं बहुत बड़ा दिन होने वाला है। chandrayaan 3 chandrayaan 2 का ही एक भाग है, ओके, उसी का ही एक पूरक है। मिशन की जो लाइफ रखी गई है लैंडर रोवर की वो वन, वन लूनर डे है, या कि चंद्रमा का एक दिन मत, म, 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 मतलब कि अर्थ के 14 दिन के बराबर है मेरे दोस्त। तो यहाँ पर ये इसका यहाँ पर टाइम रहेगा, इतने दिन तक ही यहाँ पर स्टडी करेगा। पेलोड मैंने आपको बता दिया, ये क्या होता है पेलोड। पेलोड मतलब होता है जो टेक्नोलॉजिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं, ओके, उनको हम लोग पेलोड बोलते हैं, जो कि इनके साथ भेजे गए हैं। ये कुल मिलाकर ना आप देखेंगे 6 पेलोड भेजे गए हैं। लैंडर पेलोड यानी कि लैंडर के साथ जो पेलोड भेजा गया उसमें एक तो रंभा है, नाम बड़ा इंटरेस्टिंग है रंभा। दूसरा नाम है यहाँ पर chest, C H A S T E. अब मैं इसके बारे में एक्सप्लेन नहीं कर रहा, इसका पर्पस क्या है अभी राइट now इतना समझ लेते कौन कौन से पेलोड भेजे गए, साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट भेजे गए, ठीक है, मतलब साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट भेजे गए एक्सपेरिमेंट के लिए। मैं अभी दिखाऊंगा उन्हें तुम्हें, वीडियो चलेगा उससे देखिएगा, समझ में आ जाएगा आपको कौन कौन से पेलोड है। ये लैंडर के साथ है रंभा, चेस्ट और I L S A, okay, instrument of lunar seismic activity, एक ये भेजा गया। जो रोवर के साथ भेजे गए, जो लैंडर से बाहर आएगा, उसके साथ है A P X S, okay, alpha particle x-ray spectrometer, और फिर एक लिप्स भेजा गया, laser induced breakdown spectroscope, okay, एक लिप्स भेजा गया। ये जो भेजा गया प्रोपल्सन मॉड्यूल, ये प्रोपल्सन मॉड्यूल के साथ पेलोड भेजा गया शेप, S H A P E.
शेप। तो यहाँ पर जो ये पेलोड है, ये टोटल 6 पेलोड भेजे गए, जिसमें एक तो रहा है प्रोपल्सन मॉड्यूल के साथ, एक रहा है यहाँ पर रोब, दो रहे रोवर के साथ और तीन रहे थे यहाँ पर लैंडर के साथ। क्लियर है? अब एक वीडियो प्ले कर रहा हूं, इससे देखना, इसके आस-, इससे आपको सारी चीजें एक एक करके क्लियर हो जाएंगी जो मैंने आपको अभी थ्योरेटिकल समझाई है। ओके, राधे राधे। ये आप देखिए, ये सेपरेट हो रहा है, ये वो वाला पार्ट होगा जब ये लैंडर लैंडिंग करने जा रहा होगा। ये वो वाला छड़ रहा था मेरे दोस्त जब साइड किया जा रहा था जीएसएलवी को लॉन्च करने से पहले सतीश धवन स्पेस सेंटर। आप देख सकते हैं ये प्रोपल्सन मॉड्यूल है, ये अलग हो गया है। ओके, ये आपका यहाँ पर लैंडर है और इसके अंदर रोवर है। अब ये लैंडर है मेरे दोस्त, लैंडिंग करेगा मून सरफेस पे, प्रॉपर लैंडिंग हो गई। मजा आ रहा है ना? प्लीज वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। जितने नए एस्पायरेंट जुड़े यार, सुबह 7 बजे करंट अफेयर सेशन में इसी तरीके का आपको कंटेंट मिलता है। देखो ये सारे अब एक एक करके सारे पेलोड दिखाएंगे, ये I think दिखा दिए होंगे जब तक मैं मुड़ा हूं शायद। एग्जाम में अभी तो काफी कुछ बाकी है, अभी रुक जाओ। I hope तुम लोगों को एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा। I am from commerce background, मैंने अपनी तरफ से बेस्ट कोशिश करी है समझकर बेहतर। देखो ये रोवर है कि आपको मैं एक्सप्लेन कर पाऊं, जिसके साथ देखो लिप्स लगा हुआ है, एक लिप्स है, एक A P A X S है, ये दो पेलोड यहां पर इसके साथ है रोवर के साथ, लैंडर के साथ तीन अलग थे। अब ये लैंडर में से रोवर बाहर निकल रहा है, अब ये मून सरफेस पे चलेगा इस तरीके से, ठीक है। अब ये देख रहे हो ये शेप लगा हुआ है इसके साथ, शेप एक पेलोड इसके साथ है शेप में यहां पर, ठीक है। समझ में आ गया दोस्त, क्लियर है ये? तो इंडिया का ये थर्ड moon mission है, chandrayaan 3 इसका नाम है। सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा से इसको लॉन्च किया गया था। इस मिशन की बात करें तो 615 करोड़ रुपए इस मिशन का टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट रही है। और इसका जो ये एल वी एम थ्री है इसका टोटल वेट 642 टन रहा था, 43.5 मीटर टॉल था ये। और ओनली 3 कंट्रीज हैं जिन्होंने सॉफ्ट लैंडिंग अभी तक करी, यूएस, रशिया, चाइना। अगर इंडिया सॉफ्ट लैंडिंग करता है, और करेगा यार, करेगा, बिल्कुल करेगा, और चौथा देश बनने जा रहा है भारत, ठीक है। और ये जो सॉफ्ट लैंडिंग होगी ये 23 और 24 अगस्त को होगी, डेट याद रख सकते हैं, 23 और 24 अगस्त। फिर दोबारा हम लोग मुलाकात करेंगे, इसी तरीके का एक सेशन होगा, ठीक है। इसमें I hope यार गाइस क्लियर रहा होगा सेशन, और इसमें मेरी काफ़ी मदद मेरी वाइफ ने भी करी, ठीक है, मोनिका ने कहते मैं बताती तुम्हें कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें होती है। तो मैं उससे भी पूछता रहा, मैंने कहा देखो यार I am from commerce background, मेरे को बेस्ट एक्सप्लेन करना बच्चों को। अब मैंने फिर थोड़ा स्टडी किया, थोड़ा स्टडी उन्होंने किया, मिलजुल के हम लोगों ने मेरे दोस्त यहाँ पर आपके सामने एक्सप्लेन किया। आई होप आपको समझ में आया होगा मेरे भाई, और पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर जाना। और एक आपके लिए सवाल है, इसरो के चेयरमैन का नाम क्या है? ओके, एंड वीडियो पसंद आया ना मेरे दोस्तों, मेरे साथ तो सुबह 7 बजे आप करंट अफेयर सेशन में भी जुड़ सकते हैं। Okay, bye bye, take care, Radhe Radhe.